कुछ वर्ष पहले की बात है जब बिहार में तीन किलोमीटर सड़क चोरी होने की खबर मैंने सुनी थी। उस दिन मुझे लगा कि बिहार में अगर सड़क चोरी हो रही है तो बिहार में लोग किस तरह से चलते होंगे। वहां के रोड और ट्रांसपोर्ट की बात कोई नहीं करता था। लेकिन कुछ वर्षों में बिहार की राजनीति में बदलाव होते ही बिहार को नई दिशा मिलने लगी। बिहार के लोग आज भी दूसरे राज्य में काम की तलाश के लिए आते हैं, लेकिन वे लोग अपने घर जाने के लिए किस तरह से मेहनत करते हैं वो भी देखा है। आज बिहार में कोई भी रोड चोरी नहीं होता, क्योंकि बदलाव हो चुका है। आज बिहार में रोड, हाईवे के साथ साथ एक्सप्रेसवे का तूफान आ रहा है। तो चलिए आज बिहार के एक्सप्रेसवे के तूफान की बात करते हैं, क्योंकि बिहार में एक नहीं चार एक्सप्रेसवे बन रहे हैं जो बिहार को बदलने में अहम भूमिका निभाएंगे। बिहार विकास को नई गति देने के उद्देश्य से प्रदेश में चार एक्सप्रेसवे बन रहा है। पहला एक्सप्रेसवे औरंगाबाद से जयनगर के बीच एक्सप्रेसवे के निर्माण की प्रक्रिया चल रही है। दूसरा एक्सप्रेसवे रक्सौल से पटना होते हुए कोलकाता तक का होगा। तीसरा एक्सप्रेसवे बक्सर से भागलपुर के बीच प्रस्तावित है। गोरखपुर से सिलीगुड़ी के बीच प्रस्तावित यह बिहार का चौथा एक्सप्रेसवे होगा। इन चारों एक्सप्रेसवे से बिहार के 38 जिलों में से लगभग 28 जिले जुड़ेंगे। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि बिहार के विकास की रफ्तार भी तेज होगी। आइए हम नजर डालते हैं बिहार के इन चारों एक्सप्रेसवे के बारे में कि ये किन किन जिलों से गुजरेगा। औरंगाबाद जयनगर एक्सप्रेसवे। औरंगाबाद के मदनपुर से शुरू होने वाली ये फोर लेन सड़क गया एयरपोर्ट के बगल से होते हुए जीटी रोड को भी संपर्कता प्रदान करेगी। गया से ये जहानाबाद और नालंदा के बॉर्डर से गुजरते हुए पटना में कच्ची दरगाह में आएगी। यहाँ से बिदुपुर के बीच बन रहे छह लेन पुल से चकसिकंदर, महुआ के पूरब होते हुए ताजपुर जाएगी। वहां से दरभंगा एयरपोर्ट के समीप से गुजरते हुए जयनगर में समाप्त होगी। औरंगाबाद से जयनगर तक की यह सड़क 271 किलोमीटर लंबी होगी। ये सड़क पटना सहित प्रदेश के छह जिलों से होकर गुजरेगी। इस सड़क से पटना का गया और दरभंगा एयरपोर्ट से सीधा संपर्क हो जाएगा। कच्ची दरगाह बिदुपुर के बीच बन रहे पुल के माध्यम से ये वैशाली में प्रवेश करेगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस पुल को ताजपुर तक जोड़ने को कहा है। ऐसे में इसकी उपयोगिता और बढ़ जाएगी। वैशाली से समस्तीपुर व दरभंगा होते हुए नेपाल सीमा पर जाकर जयनगर में यह सड़क खत्म होगी। इस तरह फोर लेन बनने वाली यह सड़क पटना के अलावा औरंगाबाद, जहानाबाद, वैशाली व मधुबनी से होकर गुजरेगी। रक्सौल हल्दिया एक्सप्रेसवे। नेपाल सीमा पर स्थित बिहार के रक्सौल से हल्दिया तक राज्य का दूसरा एक्सप्रेसवे 6 से 8 लेन का होगा।
बिहार के इस दूसरे एक्सप्रेसवे का निर्माण अगले साल से शुरू होगा। यह करीब छह सौ पंचानवे किलोमीटर लंबा होगा, जिसके निर्माण पर चौवन हजार करोड़ रुपए खर्च होंगे। इसके निर्माण को पूरा करने की समय सीमा वर्ष 2024 से 25 है। फिलहाल इस एक्सप्रेसवे की डीपीआर की प्रक्रिया शुरू होने वाली है। अब तक मिली जानकारी के अनुसार रक्सौल हल्दिया एक्सप्रेसवे पूरी तरह ग्रीनफील्ड होगा और इसमें बीच में नहीं चढ़ा जा सकेगा। यह बिहार के नौ जिलों से होकर गुजरेगी। इनमें पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, मुजफ्फरपुर, सारण, पटना, बिहार शरीफ, शेखपुरा, जमुई और बांका शामिल हैं। इसके बाद यह एक्सप्रेसवे झारखंड में प्रवेश कर सरैयाहाट, नोनीहाट व दुमका से पश्चिम बंगाल के पानागढ़ से हल्दिया पोर्ट चला जाएगा। buxar bhagalpur expressway बिहार का तीसरा एक्सप्रेसवे बक्सर से भागलपुर तक बनेगा। अभी बक्सर से दिल्ली तक पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का निर्माण हो रहा है। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे को ही भागलपुर को जोड़ा जाएगा। इसकी लंबाई 350 किलोमीटर होगी। इस एक्सप्रेसवे का जुड़ाव गंगा में बने सभी पुलों से भी होगा, जिससे राज्य की सड़क संपर्कता में भी वृद्धि होगी। बिहार के बक्सर, भागलपुर और पटना के बाद इसमें बिहार का भागलपुर भी जुड़ जाएगा। गोरखपुर सिलीगुड़ी एक्सप्रेसवे गोरखपुर से सिलीगुड़ी जाने वाले एक्सप्रेसवे का रूट बिहार के 10 जिलों में निर्धारित किया गया है। मिली जानकारी के अनुसार केंद्र सरकार ने इस एक्सप्रेसवे के निर्माण की सैद्धांतिक सहमति दे दी है। इसके बाद पथ निर्माण विभाग में इस सड़क को साकार करने की कवायद शुरू कर दी गई है।